आप अपने बिजनेस के लिए वेंचर कैपिटलिस्ट से फंडिंग उठाना चाहते हैं, या तो किसी नए प्रोडक्ट लॉन्च के लिए या फिर अपनी कंपनी को एक्सपैंड करने के लिए, लेकिन आपको ये नहीं पता कि वेंचर कैपिटलिस्ट काम कैसे करता है, एक VC को पिच कैसे करना है अपना आइडिया, वेंचर कैपिटलिस्ट से फंडिंग उठाने का पूरा प्रोसेस क्या है, या फिर वेंचर कैपिटलिस्ट अपने एंड पे क्या प्रोसीजर फॉलो करते हैं आपको फंडिंग देने से पहले। तो आज की वीडियो में हम ये सारे टॉपिक्स को डिस्कस करने वाले हैं और एक एक करके सारे डाउट्स को क्लियर करने वाले हैं। तो जो लोग नहीं जानते कि एक वेंचर कैपिटलिस्ट क्या है, आगे बढ़ने से पहले मैं फटाफट वेंचर कैपिटलिस्ट को एक्सप्लेन कर देता हूँ। वेंचर कैपिटलिस्ट फंड एक इंस्टीट्यूशनल ग्रुप है जहाँ पे लिमिटेड पार्टनर्स जैसे कि पेंशन फंड्स, इंश्योरेंस कंपनीज या फिर किसी वेल्दी इंडिविजुअल ने अपने पैसे एक साथ डाले हुए हैं किसी फंड में। अब वहाँ पे एक कमेटी है जो स्मॉल बिजनेसेस में अपना पैसा इन्वेस्ट करती है, यानी VCs में जो लोग अपना फंड्स डालते हैं उनका पैसा स्मॉल बिजनेसेस या फिर नए स्टार्टअप्स में लगाया जाता है for high returns. High returns इसलिए क्योंकि वहाँ पे रिस्क के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, वो नया बिजनेस है, चलेगा या नहीं चलता है, कभी भी रुक सकता है, उसका कुछ नहीं पता, इसलिए वहाँ पे रिटर्न्स बहुत ज़्यादा मांगे जाते हैं। तो एक वेंचर कैपिटलिस्ट फंड में चार पोजीशंस होती हैं। सबसे पहली पोजीशन होती है और जूनियर पोजीशन एक एनालिस्ट की। एक एनालिस्ट सीधा इन्वेस्टमेंट डिसीजंस में अपनी हिस्सेदारी नहीं लेता है, उसके पास इतने राइट्स नहीं होते हैं, लेकिन फिर भी किसी भी कंपनी के मार्केट ट्रेंड्स को एनालाइज करना, बिजनेस मॉडल को समझना या फिर कॉम्पिटिटिव एनालिसिस को समझना एक एनालिस्ट की जॉब है। दूसरी पोजीशन आती है एनालिस्ट से ऊपर एक एसोसिएट की। एसोसिएट फाइनेंस में और बिजनेस में एक एक्सपर्ट होता है और कंपनी के रिलेशंस या फिर अच्छे नेटवर्किंग करने के काम आता है। उससे ऊपर पोजीशन आती है एक प्रिंसिपल की। प्रिंसिपल इन्वेस्टमेंट डिसीजंस में हिस्से लेता है, लेकिन उसके पास भी पूरी पावर नहीं होती और वो किसी स्टार्टअप फाउंडर को या फिर किसी बिजनेस को पूरे इन्वेस्टिंग प्रोसेस में लीड करता है। सबसे आखिरी और सबसे टॉप मोस्ट पोजीशन होती है एक पार्टनर की, और पार्टनर ही है जो इन्वेस्टमेंट डिसीजंस में सबसे ज़्यादा हिस्सेदारी लेता है और उसके पास पूरी पावर है कि वो वेंचर कैपिटलिस्ट पर्टिकुलर स्टार्टअप को फंडिंग देगा या नहीं, ये डिसीजन एक पार्टनर लेता है। तो अगर आप एक बिजनेस ओनर हैं तो आपको कोशिश करनी है अपनी मीटिंग पार्टनर से करने की। अगर आप किसी वजह से पार्टनर से डायरेक्टली नहीं मिल पाते हैं और अगर आपकी शुरुआत एनालिस्ट से हुई है, अगर आपको एनालिस्ट ने इंट्रोड्यूस किया है, तो आप जल्द से जल्द कोशिश करिए कि आप पार्टनर से मीटिंग सेटअप करें, क्योंकि वही है जो आपको फंडिंग देने वाले हैं। तो अगर आप एक बिजनेस ओनर हैं और या फिर आपके पास एक बहुत अच्छा आइडिया है और आपको लगता है कि ये आइडिया मार्केट में बहुत ज़्यादा एक्सेल कर सकता है और आपको उसके लिए फंडिंग चाहिए, तो सबसे पहले उन वेंचर कैपिटलिस्ट की लिस्ट बनाइए जो आपकी इंडस्ट्री में पहले से अच्छा परफॉर्म कर चुके हैं।
और जो आपके साथ ग्रो करें, आपको मिलके नर्चर करें, आपकी कंपनी को ग्रो करें और अपनी बिजनेस एक्सपर्टीज़ अपने तक न रख के आप तक पहुंचाएं। उन वेंचर कैपिटलिस्ट की एक लिस्ट बना लीजिए जिन्होंने आपकी इंडस्ट्री में पहले एक सक्सेसफुल वेंचर्स दिए हैं और कोशिश कीजिए उनसे डायरेक्ट मीटिंग की। अगर आपके पास वहाँ पे कोई लिंक्स हैं, जैसे कि अगर आप किसी फाउंडर को जानते हैं जिसने उस वेंचर कैपिटलिस्ट से पहले से फंडिंग उठाई है और उनको सक्सेसफुल हाई रिटर्न्स दिए हैं, तो उस फाउंडर के थ्रू अगर आप जाते हैं तो एक ट्रस्ट मेंटेन होता है। वहाँ पे एक बेसिक Introduction होगा आपके और पार्टनर के बीच में। अगर उसके बाद उस VC को आप एज अ बिजनेस ओनर पसंद आते हैं तो वो आपसे आगे कांटेक्ट करेगा। देखिए, VC किसी भी आइडिया में इन्वेस्ट करने से पहले उसकी टीम और उस पर्टिकुलर ओनर में इन्वेस्ट करते हैं। बिजनेस आइडिया से ज़्यादा एक VC उनकी कंपनी में इन्वेस्ट करता है, उसकी टीम में इन्वेस्ट करता है, ना कि सिर्फ एक आइडिया में। तो अगर एक VC ने आपको कांटेक्ट किया है एक pitch deck के लिए, यानी अब वो चाहता है कि आप उसे अपना आइडिया पिच करें, तो आप एक अच्छे से एक pitch deck बना के उसको सेंड कीजिए जिसमें आप अपना खुद का Introduction दीजिए, अपनी टीम का Introduction दीजिए, आपकी स्ट्रेंथ क्या है, आपकी वीकनेसेस क्या है, आपका आइडिया क्या है और क्या प्रॉब्लम आप सॉल्व कर रहे हैं और उसका पर्टिकुलर सॉल्यूशन क्या है। अपना कॉम्पिटिटिव एनालिसिस कीजिए, क्यों आप अपने कॉम्पिटिटर्स से बेटर हैं और उनसे आप क्या अलग दे रहे हैं, वो चीज़ ज़रूर मेंशन कीजिए। प्रोजेक्शंस, आप आगे कितनी ग्रोथ चाहते हैं कि अगर आपको ये फंडिंग मिलती है तो अभी आपका समझिए 50 लाख का प्रॉफिट है, आप चाहते हैं कि मैं इस प्रॉफिट को 25% इंक्रीज कर सकता हूँ अगर ये फंडिंग मुझे मिलती है। हम लोग इस फंडिंग से क्या करने वाले हैं वो मेंशन कीजिए। आपने इससे पहले किसी से कोई फंडिंग उठाई है या नहीं, चाहे आपने किसी दोस्त से पैसे लिए हों, चाहे आपने अपनी फैमिली से पैसे लिए हों, या फिर किसी बैंक से लोन लिया हो, आपके ऊपर कोई डेट हो, वो सारी चीज़ें आपको अपनी pitch deck में मेंशन करनी होती हैं। और सबसे आखिरी और इम्पॉर्टेंट चीज़, एग्जिट ऑप्शंस। देखिए, अगर VC आपकी कंपनी में पैसे लगाता है तो उसको उस कंपनी से एग्जिट भी चाहिए विद हाई रिटर्न्स। अगर उस कंपनी में उसने पैसे लगा दिए और उसको रिटर्न नहीं मिला या फिर आपकी एग्जिट ऑप्शंस प्रिपेयर नहीं है अच्छे से, तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि वो वेंचर कैपिटलिस्ट उस कंपनी, उस पर्टिकुलर कंपनी में इन्वेस्ट नहीं करता। तो एग्जिट ऑप्शंस पे ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। अपने एग्जिट ऑप्शंस को लिख लीजिए कि आप उस पर्टिकुलर VC को एग्जिट कैसे देंगे। तीन या तीन से दस साल के बीच में या तो आप अपना आईपीओ लॉन्च करेंगे, स्टॉक मार्केट में लिस्ट करेंगे, जिससे वो अपनी फंडिंग की एग्जिट ले सकता है, या फिर आप अपनी कंपनी को किसी बड़े ब्रांड को बेच देंगे, या फिर कोई नया इन्वेस्टर लाएंगे जिसके बाद उसको एग्जिट मिल जाएगी। और अपना एक बिजनेस मॉडल लिख लीजिए। बिजनेस मॉडल रियलिस्टिक होना चाहिए, उसमें कुछ भी हवाई बातें बिल्कुल मत लिखना। बिजनेस मॉडल में हर चीज़ को एकदम रियलिस्टिक रखना बहुत ज़रूरी है।
उस pitch deck को अगर आप पार्टनर को सेंड करते हैं और अगर वो पिच उस पर्टिकुलर पार्टनर को अच्छी लगती है तो चांसेस है कि वो आपकी मीटिंग बाकी पार्टनर्स से भी करवाएगा। और बाकी पार्टनर्स से मीटिंग का मतलब है कि ये एक लास्ट मीटिंग होती है जब आप जब सारे पार्टनर्स एक साथ जमा होते हैं और आपसे मीट करते हैं, आपसे क्वेश्चंस पुटअप किए जाते हैं और जब उनके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएं तो एक term sheet साइन की जाती है आपके बीच में और उस पर्टिकुलर VC Firm के बीच में, जिसमें एक प्रॉमिस किया जाता है कि अब वो वीसी आपको फंडिंग देने के लिए तैयार है। देखिए, ज़रूरी नहीं है कि term sheet मिलने के बाद आपकी कंपनी को फंडिंग मिलेगी ही मिलेगी। किसी भी वजह से कंपनी बीच में कभी भी वो डील तोड़ सकती है। जब तक एक बिजनेस के अकाउंट में पैसे नहीं आ जाते हैं उस इन्वेस्टमेंट के, तब तक वो डील फाइनल नहीं हुई, तब तक बीच में कभी भी वेंचर कैपिटलिस्ट उस डील को तोड़ सकता है। Term sheet साइन होने के बाद अब आगे का प्रोसीजर एक वीसी अपने एंड पे फॉलो करता है, जिसमें दो या तीन महीने लग जाते हैं। वो प्रोसेस है due diligence का। Due diligence के प्रोसेस में क्या होता है, आपने जो भी उनको प्रोजेक्शंस दिए हैं, माइलस्टोन्स दिए हैं, या फिर आपने अपनी पिछली सेल्स दिखाई हैं, वो अपने एंड पे उसको वेरीफाई करते हैं। क्या आपने जो लिखा है वो रियलिस्टिक है, क्या वो सही फिगर्स हैं, या फिर कुछ हवाई बातें अपनी आप अपनी पिच में और अपने बिजनेस मॉडल में आपने लिख के उनको दी हैं। तो due diligence का प्रोसेस ऑलमोस्ट दो या तीन महीने तक चलता है, जिसमें वो अपने एंड पे सारी चीज़ें फाइनल करते हैं। और अगर कोई भी रेड फ्लैग्स नहीं है और हर चीज़ उनके मुताबिक हुई तो उस वो एक लास्ट प्रोसेस है और उसके बाद आपकी कंपनी को इन्वेस्टमेंट मिल जाती है और आपके बिजनेस के अकाउंट में सारा फंडिंग का पैसा आ जाता है। और एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो कि नोट करने वाली है और ध्यान देने वाली है, वो ये है कि एक वीसी के पास साल में हज़ार से ज़्यादा कंपनीज के पिच आते हैं और उसमें से वो एक साल में सिर्फ तीन या चार कंपनीज को ही फंड करते हैं। तो अगर आप अपनी कंपनी को उस प्रोसेस के थ्रू पार करके फंडिंग पाना चाहते हैं तो आपको अपनी टीम की स्ट्रेंथ, अपनी पिचिंग और अपने सारे डाउट्स को एकदम क्लियर रखना होगा। वीसी कभी भी आपसे कोई भी क्वेश्चन पूछता है, बाई चांस कि आपकी इन्वेंट्री कॉस्ट कितनी है या फिर आपकी क्रेडिट पॉलिसी कितने दिन की है, तो आपको सारे फिगर्स पता होने चाहिए। उस टाइम पे आप उनको ये नहीं बोल सकते कि हाँ मैं थोड़ी देर में आपको पता करके बताऊंगा या फिर अभी मुझे नहीं पता। तो ये एक बैड इंप्रेशन होता है एक वीसी के लिए। सारी चीज़ें अपने एंड पे फाइनल रखिए और उनको सारे रियलिस्टिक फिगर्स दीजिए। कुछ भी हवाई बातें करने की ज़रूरत नहीं है कि हमारा अब तक पचास लाख का प्रॉफिट है और आप मुझे जैसे ही इन्वेस्टमेंट देंगे मैं उस पचास लाख के प्रॉफिट को पंद्रह करोड़ पे पहुंचा दूंगा। ऐसा नहीं होता है। पचास लाख के प्रॉफिट को पच्चीस से तीस परसेंट तक आप बढ़ा के बता सकते हैं कि मैं उसको पचहत्तर या अस्सी लाख तक मैं उसको ऑलमोस्ट पहुंचा सकता हूं।
अगर आप डबल भी करते हैं तो भी VC उसको एक नेगेटिव इंप्रेशन मानता है। तो अपनी जो फिगर्स हैं, आप किस तरीके से उनको प्रॉफिट देंगे और किस तरीके से उनके पैसे का अच्छा रिटर्न लाएंगे, उसकी फिगर्स बिल्कुल रियलिस्टिक होनी चाहिए। तो आज की वीडियो में आप समझ गए होंगे कि वेंचर कैपिटलिस्ट क्या है, वेंचर कैपिटलिस्ट से फंडिंग उठानी कैसे है, उनको पिचिंग कैसे करनी है और पिचिंग में आपको क्या-क्या चीज़ें मेंशन करनी है और एक VC अपने एंड पे क्या प्रोसीजर फॉलो करता है। अब आपको हर चीज़ क्लियर हो गई होगी। तो आज के लिए बस इतना ही। और अगर आप एक बिजनेस ओनर हैं तो आप नीचे मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं कि अगर आप फंडिंग उठा रहे हैं तो आप क्या-क्या प्रोसेस अपने एंड पे फॉलो कर रहे हैं और किस पॉइंट तक आप पहुंच चुके हैं, ताकि सिर्फ मुझे और बाकी जो व्यूअर्स हैं उन लोगों को भी एक्स्ट्रा कुछ सीखने को मिल सके।